युनाइटेड नैसन में भारत की दहार से खामोस हो गया पाकिस्तान पाकिस्तान की हाम है हाम मिलाने वाले तूर्की के लिए किया ऐसा काम भूल नहीं पाएगा भारत को वीटो नहीं मिला फिर भी भारत ने दिफाई इस्ताई देशों से बढ़कर जिम्मेदारी यो एन में हुई भारत की तारी मेकिन इंडिया की गोंच से ताकतवर देशों में मची खलबली समुद्र में बड़ी भारत की ताकत दोस्तों युनाइटेड नैसन में एक बार फिर से भारत की गरज से पूरी संयुद्र राष्ट महा सभाका सम्मेलन खामोस हो गया इस बार भारत के टार्गेट पर युनाइटेड नैसन के इस्ताई देशों के साथ पाकिस्तान भी था तबाही के दहलीज पर खड़े पाकिस्तान की अकड़ अभी भारत के सामने कम नहीं हुई लेकिन इस बार भारत में युनाइटेड नैसन के अंदर पाकिस्तान को करारा तमाचा जड़ा है जिससे पाकिस्तान कई सालों तक याद रखेगा वहीं भारत ने एक ऐसा काम किया है युनाइटेड नैसन को फिर से भारत की तारीब करनी पड़ी है जिन कारियों के लिए United Nation के इस्ताई सदश्यों को आगे आना चाहिए लेकिन वे भारत के पीछे रह जाते हैं जब से भारत ने United Nation से अपने एस्ताई रूप से कार्यकाल को खत्म किया था उसके बाद ये पहला मोका था जब United Nation के मंच से भारत के प्रधिनीदी के स्टेटमेंट से UN में खलबली मच गई हो तो दोस्तु क्या है पूरा मामला? आईए आपको विश्तार से बताते हैं पाकिस्तान का ये पुराना इत्यास रहा है कि जब भी उसका मुकाबला भारत से आमने सामने होता है उसके पास कश्मीर पर जहर उगलने के अलावा और कोई भी मुद्दा नहीं होता वहीं बीते दिन United Nation में जब पाकिस्तान को अपना पक्स रखने की बारी आई तो पाकिस्तान को इश्वक्त जरूरत थी दुनिया शे आर्थिक सहयोग की पाकिस्तान के हालात ऐसे हैं कि रसोई गेस को सिलेंडर में ना भर कर पोलीथिन में भरना पड़ रहा है हर तरप तबाही फेली है लेकिन पाकिस्तान के प्रतिनीतियों ने जब United Nation में मंच से बोलने की शुरूरत की तो उसको अपनी तबाही की याद नहीं रही बलकि वे कस्मीर पर भारत को घेरने के लिए बयानबाजी करने लगा इस वक्त पाकिस्तान के लोगों को दो वक्त की रोटी नहीं मिल पा रही है जरूरत थी पाकिस्तान के गरीब तबके के लोगों के पेट भरने की लेकिन पाकिस्तान को फिक्र है कि कश्मीर के अंदर भारत लोगों पर जुल्म कर रहा है वहीं जब भारत के बोलने की बारी आई तो संयूक्त राष्ट महासबा के लिए न्यूक्त भारत के इस्ताई मिशन कांशलर राजेस परिहार ने सबसे पहले तुर्की और सीरिया में जो इश्वक्त प्राकर्तिक आपदा आई है उसका जिक्र करते वे बताया कि भारत की ओर से हर संभव मदद भेजी जा रही है जैसे ही भारत को जानकाई हुई कि तुर्की में भूकंब और बरफिले तुफान ने कहर मचा रखा है भारतीय सरकार ने बिना कुछ शोचे पर इसमान में मेडिसन के साथ कई मेडिकल स्टाप को भी तूर्की के राहत बचाव कारियकरम में भाग लेने के लिए भेजा गया यह वही तूर्की है जो युनाइटेड नैसन में पाकिस्तान की त्रह कश्मीर के मुद्दे पर भारत को घेरने की कोशिश करता है पर इसमान में लेंड करा दिया भारत के इस कारिय की यू एन के अंदर जम कर तारीब की गए उसके पहले ही भारत ने अबई में अपनी महिला सेनिकों की तैनाती करके अबई के अंदर सांती ववस्ता कायम करने की जिम्मेदारी अपने कंदों पर उठाई थी युनाइटे भारत की बारे में हर बार जूट बोलता है। जूट का सहारा लेकर भारत को टारगेट करने की कोशिश करता है। लेकिन जम्मू, कश्मीर और लगदाक हमेशा भारत का अभिन अंग रहा है और रहेगा। भारत का हिस्सा है। फिर भी आर्टिकल 370 को हटाए जाने का पाकिस्तान आज तक विरोध करता रहा है। इन सब के अलावा भारत के प्रतिनेदी ने पाकिस्तान को सुझाव देते वे कहा कि वास्त्विक्ता को श्वीकार करो और भारत विरोधी दुष्प्रचार को बंद कर तुर्की हमेशा ही भारत के विरुद्ध विरुद्धी रुख अपनाता है इसके बावजूद भी मोधी सरकार ने तुर्की के लिए NDRF के 200 जवानों के साथ खोजी डोग दवाओं समेद मेडिकल टीम को तुर्की भेजा है इन मेडिकल टीम में 89 सदश्य शामिल है तुर्की ने कभी भी कश्मीर के मुद्धे पर भारत का साथ नहीं दिया आतंकी पाकिस्तान की हां में हां मिलाई थी लेकिन इस संकट के वक्त भारत ने मानावता को उपर रखते वे दिल खोल कर तुर्की की मदद करने से पीछे नहीं हटा बले ही तुर्की ने भारत का कभी भी साथ नहीं दिया लेकिन इस मुश्किल वक्त की घड़ी में भारत ने वशुदेव कुटूंबकम की रहा पर चलते वे तुर्की की भारी मदद की है दोस्तो अब आईए आपको एक और महतपूर खबर के बारे में बताते हैं भारत ने अपनी सवदेशी तकनीक शे फ्रांस, रूस और अमेरिका जैसे देशों को दिखा दिया कि भारत के लडाकू बीमानों में भी वे काबिलियत है जिने आसानी शे युद्ध पोतों शे भी ऑपरेट किया जा सकता है उदर आयानस विक्रांद पर राफेल M के साथ मिग 39 और ट्वीन इंजन बेश्ट भाइटर जेट को तैनात किया जाएगा इस युद्ध पोत की लंबाई 262 मीटर लंबी और 69 मीटर और चोडाई 62 मीटर है आमतोर पर युद्ध पोतों पर तैनात होने वाले लडाकू विमानों को छोटी दूरी में ही लेंड और टेक ओप करना होता है इसलिए अभी तक दुन्या में कम ही ऐशे देश हैं जिनोंने युद्ध पोतों पर तैनात होने वाले लडाकु विमानों का निर्मान किया है जिस तरीके से फ्रांस मेर राफेल लडाकु विमान का निर्मान एरफोस उनने भी दोनों के लिए किया गया उसी तरीके से भारत भी अपने light combat aircraft LCA तेजस का निर्बान भी वायू सेना और नो सेना दोनों के लिए कर रहा है वहीं बीते कल तेजस ने पहली बार आयानस विग्रान पर लेंड किया है उदर जैसे ही आयानस पर तेजस लेंड कर रहा था अपने आपको ताकतवर समझ रहे देशों में खलबली सी मच गई थी दरसल कोई भी देश नहीं जाता कि भारत टेकनोलोजी के मामले में इतना आगे निकल सके क्योंकि वह चाते हैं कि भारत उनसे हत्यारों को खरिदता रहे लेकिन अब 2023 का भारत वो भारत महीं जो अपनी शैना के लिए हत्यारों का निर्बान कर रहा है और साथ ही दूसरे देशों को घातक हत्यार बहुत कम दाम पर बेचने की सुरुवात भी कर चुका है उदर मुझुदा वक्त में LCI तेजस के तीन वेरियंट पर काम किया जा रहा है जिसमें तेजस मारक 1 तेजस मारक 1A और वायु शैनी के ट्रेनर विमान शामिल है इंडियन एरफोस में तेजस मार्क वन के 40, तेजस मार्क एक, एके 73 और 10 ट्रेनर एरक्राप्ट के ओडर प्लेस किये हैं इसके अलाबा तेजस मार्क के टू पर भी काम किया जा रहा है जो 2026 तक बन कर तयार हो जाएगा यानि कि अगले कुछ ही सालों में भारतिय वायुशेना और नोसेना के जंगी बेड़े में तेजस विमान की बड़ी शंख्या में शामिल होने वाले हैं तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही लेकिन आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें धन्यवाद